Welcome once again to my YouTube channel. This is your host Hitesh Malviya. And uh, मैंने एक सीरीज़ बनाने का डिसाइड किया था रिसेंटली NFT के Masterclass जो अभी मैं प्रेजेंट कर रहा हूँ आपके सामने। सो NFT की Masterclass Series में हम काफ़ी डिटेल में NFTs के बारे में बात करेंगे। NFT होता क्या है, डेफिनेशन क्या है, इसकी हिस्ट्री क्या है, यूज़ केस क्या है, फ्यूचर क्या हो सकता है, आर्टिस्ट लोग कैसे पैसा कमा सकते हैं NFT सेल करके, और आपको कलेक्ट करना चाहिए तो कैसे करना चाहिए, आप कैसे पैसा कमा सकते हो ट्रेड करके। तो ये सारे जो पॉइंटर्स है I will cover. It will be ten episode long series and एक एपिसोड हर वीक में इस, इसका रिलीज़ करूँगा। So you make sure you subscribe the channel and bell icon पे क्लिक करो ताकि आपसे मिस ना हो, क्योंकि ये सीरीज़ देख के आपको NFT के बारे में काफ़ी जो आपकी मिथ्स है वो सारे क्लियर होने वाले हैं। NFT के बारे में आपको काफ़ी पता चलने वाला है और इससे इमर्जिंग टेक्नोलॉजी, इससे इमर्जिंग मार्केट, तो आपको यहाँ पे फ्यूचर में इन्वेस्टिंग पॉइंट ऑफ व्यू में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिल सकती है और उसमें भी आपको हेल्प करेगा। Hey guys, welcome to NFT के Masterclass with Hitesh. Uh, in the first episode of NFT के Masterclass, we will discuss what is NFTs. NFT के बारे में आज बात करेंगे। आपका कोई भी क्रिएशन है, चाहे वो आपने कोई सॉन्ग लिखा हो, आपने कोई मूवी बनाई हो, आपने कोई नॉवेल लिखा हो या फिर आपने कोई ई बुक लिखी हो, और वो digital एसेट है, वो digital information है, किसी भी फॉर्मेट में हो सकती है। आप चाहते हो वो क्रिएशन इंटरनेट पे जब भी जाए तो सबको मालूम पड़े कि आपने लिखा है। ऐसा नहीं हो कि उसकी मल्टीपल कॉपीज़ बन जाए और कभी मालूम ही नहीं पड़े कि उसका रियल ऑथर कौन है, क्योंकि ऐसा होता है कई सारी ऐसी ट्रेंडिंग इमेजेस होती है, ट्रेंडिंग वीडियोस आपके सामने आते हैं, मीम्स सामने आते हैं, कभी आपको मालूम पड़ता है उनका ओनर कौन है, किसने उनको बनाया है, कभी मालूम नहीं पड़ता। आ, सोचो वही जो जितनी फाइल्स आपके सामने आ रही है उनकी कोई यूनिक आईडी होती है या इस टाइप का कोई आइडेंटिफायर होता या फिर एक कुछ तो कुछ कोड होता जिसको आप कहीं पे डाल के पता कर सकते कि यार ये जो एसेट है या ये जो फाइल या वीडियो में देख रहा हूँ, ये मीम में देख रहा हूँ, ये इस बंदे ने बनाया है, इस बंदे का है, तो काफ़ी सही होता ना, information का सही एक्सेस लोगों तक जाता, लोगों को ज़्यादा अवेयरनेस होती। तो अब आप ये सोचो कि कोई भी मीम हो या कोई भी सॉन्ग जो वायरल हुआ हो या कोई भी फाइल हो या कोई भी ई बुक हो, उसको उसका यूनिक आइडेंटिफायर मिल जाए जिसको वेरीफाई करना काफ़ी ईजी हो। कोई भी वेरीफाई कर सकता है पब्लिक डोमेन में और पता लगा सकते हैं किसने बनाया है और आगे उसने बनाया, आगे किसको सेल किया, किसके साथ ट्रेड किया, सब कुछ पता कर सकता है।
तो काफ़ी बड़ा डिस्ट्रप्शन आ जाएगा। तो वो डिस्ट्रप्शन लेके आ रहा NFT. So NFT is Non Fungible Tokens and it could be any kind of digital information. कोई भी टाइप की फाइल फॉर्मेट की फाइल हो सकती है, कोई भी टाइप का क्रिएशन हो सकता है। उस क्रिएशन को जब आपने ब्लॉकचेन पर डाल दिया तो ब्लॉकचेन उसका एक सर्टिफिकेट इशू करता है, एक यूनिक आइडेंटिफायर बना के देता है, जो आप ब्लॉकचेन के एक्सप्लोरर पे वेरीफाई कर सकता है कोई भी बंदा कि ये फाइल आपने बनाई है, इस फाइल के ऑनर आप हो, आपने किसी को ट्रांसफ़र किया है, वो भी उस ट्रांजेक्शन हिस्ट्री में आ जाएगा, आपने किसको ट्रांसफ़र किया है, आगे से आगे वो फाइल का मूवमेंट क्या हुआ है। और वो फाइल आपकी इतनी सिक्योर रहेगी ना तो उसके साथ कोई छेड़खानी कर सकता है। ब्लॉकचेन का जो डेटाबेस आज तक हैक नहीं हुआ है, इथेरियम का ब्लॉकचेन का देख लो आप, बिटकॉइन का ब्लॉकचेन का देख लो, तो हैकिंग प्रूफ भी है। Plus at the same time data जो ऑथेंटिकेट भी हो हुआ हुआ है, क्योंकि वो नेटवर्क के जो पार्टिसिपेंट है ब्लॉकचेन को उसको ऑथेंटिकेट कर रहे हैं आपके ट्रांजेक्शन्स को, और उसको कोई रिवर्ट नहीं कर सकता। एक बार वो information वहाँ पे चली गई, वापस उसको आप रीराइट नहीं कर सकते या रिवर्ट नहीं कर सकते। वो उसका एक और एडवांटेज है। NFT का तो बहुत कुछ अपन ने अलग अलग टाइप का सुना होगा कि यार NFT मंकी की इमेज होती है, NFT आर्टवर्क होता है, NFT सॉन्ग होता है, NFT की सब यूज़ केस है। बट NFT ये है, NFT could be any digital information जिसको आपने ब्लॉकचेन पे रिकॉर्ड कर दिया और ब्लॉकचेन ने उसका यूनिक आईडी क्रिएट करके दे दिया। That unique ID is with the file is NFT, that is NFT. उसके यूज़ केस डाइवर्सिफाइड हो सकते हैं क्योंकि अलग-अलग टाइप के कंटेंट होते हैं, अलग-अलग टाइप के digital एसेट होते हैं। सॉन्ग होता है, वीडियो होता है, बुक होती है, ई बुक होती है, स्क्रिप्ट होती है, काफ़ी अलग-अलग टाइप के कंटेंट्स होते हैं। इसके हिसाब से सबकी अलग-अलग इंडस्ट्री होती है, इससे अलग-अलग यूज़ केस हो सकता है। सो यूज़ केस के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। NFT की हिस्ट्री क्या है, यूज़ केस क्या है, फ्यूचर क्या है, कैसे NFT का वैल्यू क्रिएशन होता है, वो हम फ्यूचर के एपिसोड्स में करेंगे। तो आप एपिसोड्स मिस ना करो, इसके लिए you make sure to subscribe my YouTube channel and click on bell icon. And if you like this video, let me know in your comments and share with your friends and subscribe the YouTube channel. Thank you.